Hello friends, welcome back to my channel. हाजिर हूँ एक नई रोमांटिक लव स्टोरी लेकर। कहानी की शुरुआत चोम से होती है, जो अपनी दो दोस्त टैंग थाई और टैंगमो को देख रही थी। ये दोनों एप्पल को ही देखे जा रहे थे। चोम कभी भी अपनी दोस्तों का नाम सही से नहीं बोलती थी। तभी पिगलेट वहाँ आती है। चोम बोलती है, ये दोनों एक घंटे से ही एप्पल को घूरे जा रही हैं, जैसे पागल हो। दोनों दोस्त बोलती हैं, हम पागल नहीं हैं, क्योंकि ये एप्पल हमें टैडी और पास्कल ने दिया है। चोम पूछती है, अब ये दोनों महान कौन हैं? पिगलेट बताने वाली थी, पर चोम बोलती है, मुझे नहीं जानना, ऐसे लड़के जो पागल कर देते हैं उससे दूर ही रहना सही है। वो वहाँ से जा रही थी, तभी उसकी नजर टेडी पर जाती है और उसे देखती रह जाती है। यही मेरे फ्यूचर बच्चों का होने वाला डैड बनेगा, और घूरने लग जाती है। टेडी पूछते, क्या तुम ठीक हो लड़की? चोम बोलती है, अभी तक तो थी पर अब नहीं हूँ, पर बाद में बोलती है, हाँ मैं ठीक हूँ। टैडी और पास्कल जा रहे थे। ये दोनों इतना क्लोज हैं कि सभी इनको गे समझ रहे थे, पर ये दोनों ये बात किसी को क्लियर नहीं करते। इस बहाने लड़कियां एटलीस्ट उनसे दूर रहती है। चोम बोलती है, ऐसा नहीं हो सकता, पहली बार मुझे किसी से प्यार हुआ था, वो गे नहीं हो सकता, इसे तो मुझे अपने प्यार में डालना ही होगा। टैडी और पास्कल फ्रूट प्रोजेक्ट पर काम कर रहे थे। बाहर आकर ये दोनों की मस्ती स्टार्ट हो जाती है। ये चोम भी देख रही थी और स्माइल कर रही होती है। तभी उसकी दोनों दोस्त आती है, तुम किसको देख रही हो? चोम डर जाती है। टैंगमो बोलती, हम तो मॉडल जैसे दिखते हैं ना, तो हमसे डर क्यों गई? इस बार चौमिन का नाम सही से ले लेती है तो ये दोनों समझ जाती है पक्का कुछ तो गड़बड़ है, इसलिए हाथ मुंह धोकर उसके पीछे पड़ जाती है। चोम भी बहाना बना देती है, मैं प्ले में डिटेक्टिव गर्ल का रोल प्ले करने वाली हूँ ना, इसीलिए प्रैक्टिस कर रही हूँ। टैंगमो बोलती है, पर ये तो लास्ट ईयर की बात थी ना। चोम बोलती है, मुझे तो चक्कर आ रहे हैं। दूसरी दोस्त बोलती है, तुम्हारे ये बहाने नहीं चलेंगे। चोम बोलती है, देखो वो लड़का कितना हैंडसम है ना। ये दोनों देख रही थी, तभी चोम भाग जाती है। चोम सर्वी के पास आती है, जिसे सब कुछ पता होता है। वो उसे गिफ्ट देती है जो कि मिल्क था। सर्वे बोलता, दूध कौन गिफ्ट करता है, और पीने लगता है। चोम बोलता, तुमने अब ये पी लिया है तो मेरी हेल्प तो करनी पड़ेगी, तो वो मान जाता है। चोम बोलती है, मुझे उसके बारे में सब जानना है, उसका फेवरेट फूड, कलर, इवन की रिलेशनशिप में है या नहीं। सर्वे बोलता है, जिसकी बात कर रही हो उसका नाम तो बता दो। चोम बोलती है, वो तो मैं पूछना ही भूल गई। सर्वे उसे एडवाइस देता है, उसके क्लोज जाओ किसी ना किसी बहाने से। क्लास चल रही होती है, पर इन मैडम को तो टेडी ही दिख रहा था। वो बोलने लग जाती है, तुम कितने हैंडसम, कूल, टॉल और यमी हो। उसकी दोनों दोस्त टीचर से बोलती है, ये लड़की पागल हो गई है, हमें इसे हॉस्पिटल लेकर जाना होगा। चोम बाहर आकर बोलती है, क्या हुआ है, हम बाहर क्यों आए हैं? तंगथाई उसको एक्टिंग करके बताती है, ये हुआ था। पिगलेट पूछती है, कौन है वो हैंडसम लड़का जिसके पीछे तुम इतनी पागल हो रही हो? चोम को टैडी दिखता है।
ये रहा वो। पिगलेट बोलती है मुझे तो कुछ दिखाई नहीं दे रहा। चोम बोलती है मुझे याद आया, मुझे कुछ काम है। और टैडी के ऊपर नजर रखने लग जाती है। टैडी से मिलने पास्कल आता है। चोम बोलती है पास्कल अब तुम्हारा बॉयफ्रेंड मेरा बनने वाला है, और जानकर टैडी के साथ टकराने वाली थी ताकि ये दोनों क्लोज आ जाएं, पर वो लड़का टैडी नहीं था। चोम सोचती है अच्छा हुआ और टैडी से टकराती है, इवन की किस भी हो जाती है। चोम तो बहुत ज्यादा खुश हो जाती है, आखिरकार मैंने अपने क्रश को किस कर लिया। टैडी पूछता तुम ठीक तो हो ना? चोम बोलती है तुम्हारा शर्ट गंदा हो गया है, मैं वॉश कर दूंगी। और टैडी की बॉडी देखने लग जाती है। चोम शर्ट लाकर टैडी को देती है। वो बोलती है चलो साथ में शावर लेते हैं और उसके बाद वो भी करेंगे। लेकिन ये सब तो इन मैडम की इमेजिनेशन थी और इस सपने के चक्कर में वो शर्ट जला देती है। पिगलेट जा रही थी, पास्कल उसकी हेल्प करता है और उसके ग्रुप में बात करने के लिए आता है, पर यहाँ भी चोम अजीब हरकतें कर रही थी और बोलती है मुझे कुछ काम है। वो जा रही थी तभी थानवा से टकरा जाती है। इवन उसका कैमरा भी टूट गया था। चोम माफी मांगती है, मैं पैसे दे दूंगी। वो मोम से पैसे मांगती है पर मोम बोलती है नहीं दूंगी। नेक्स्ट डे सभी फ्रेंड्स बातें कर रहे थे जहाँ टैडी आता है। पिगलेट बोलती है ये इकोनॉमिक फैकल्टी का एम्बेसडर है। चोम सोचने लग जाती है दिलाया भी तो एम्बेसडर पर। टैडी सबको फ्रूट्स देता है और प्रोजेक्ट के बारे में बोलता है किसी को नया प्रोजेक्ट स्टार्ट करना होगा तो उसे पैसे भी मिलेंगे। चोम सोचती है ये तो अच्छा है, ये पैसे मैं थानवा को दे दूंगी और प्रोजेक्ट आइडिया सबमिट करने लग जाती है। टैडी बोलता है चलो रूम में चलते हैं। चोम सोचती है क्या ये मुझे रूम में ले जाना चाहता है, यानी उल्टा फुल्टा सोच रही थी, पर रूम में तो सभी थे। चोम एम्बेरस फील कर रही थी। डैडी पास्कल को बोलता है तुम्हारी सोलमेट यही है ना? पास्कल बोलता है नहीं इसकी दोस्त है। चोम को धनवा का कॉल आता है, तुमने अभी तक पैसे नहीं दिए इसलिए मॉडल बनना होगा। चोम को लगता है टैडी होगा इसलिए मान जाती है। जब ये बात उसकी दोस्त तंगथाई को पता चलती है तो वो तनवा से पूछने लगती है, पर तनवा बोलता है नहीं वो पास्कल है। चोम के सपनों पर पानी फिर जाता है। वो रेडी होके आती है। टैडी उसे देखता ही रह गया था। फोटोशूट होने लगता है। टैडी बोलता है तुम आज अलग लग रही हो, वैसे तुम पास्कल का ध्यान रखना फोटोशूट में। चोम सोचती है ये तो अपने बॉयफ्रेंड के लिए हेल्प मांग रहा है। इसके बाद टैडी चोम को बताता है तुम्हारा प्रोजेक्ट फाइनल में जा चुका है। वो खुश होकर टैडी को हक कर लेती है। टैडी बोलता और कितना हक करोगी? चोम बोलता नहीं वो मैं खुश हो गई ना इसलिए भूल गई। ये सब चोम की उन दो दोस्तों ने देख लिया था। टैडी बोलता है पर अभी तुम्हें प्रेजेंटेशन भी देना होगा। सभी फ्रेंड चोम से पूछ रहे थे तुम क्या टैडी को पास्कल से चुराना चाहती हो? चोम बोलती है नहीं वो तो प्रोजेक्ट अप्रूव हो गया था इसीलिए हक हो गया था। तंथाई पूछती है तुम कब से सोसाइटी से रिलेटेड प्रोजेक्ट करने लग गई? पिगलेट बोलती है हम भी हेल्प करेंगे। सभी फ्रेंड्स मिलकर प्रेजेंटेशन देते हैं। टैडी और पास्कल अपनी अपनी बंदी को ही घूरे जा रहे थे। टैडी बोलता रिजल्ट दो दिन में आ जाएगा। चोम जा रही थी तभी उसकी दोस्त अंगथाई एक वीडियो सेंड करती है जो पास्कल और टैडी का था।
चोम ये देख रही थी और गुस्सा करती है, ये देखो कैसे चिपक रहे हैं, पास्कल का कुछ ज्यादा ही हो रहा है मेरे फ्यूचर बॉयफ्रेंड के साथ, और बुरा भला बोलने लग जाती है। पीछे से टैडी भी सुन रहा था और पूछता है क्या देख रही हो? चोम टैडी को देखकर शौक हो जाती है। टैडी बोलता है तुम वीडियो को देखकर अपसेट सी लग रही हो, क्या हुआ? चोम बोलती है नहीं मैं तो तंग थाई और तंगमो के लिए अपसेट थी क्योंकि वो दोनों तुमको बहुत ज्यादा लाइक करती हैं, अब मुझे उनकी नॉनसेंस बातें सुननी होंगी। टैडी बोलता मुझे लगा मेरे लिए अपसेट हो रही हो। चोम बोलती है नहीं तो तुम दोनों साथ में अच्छे लगते हो। चोम जा रही थी, टैडी उसे रोकता है मेरी शर्ट तो देती जाओ जो धोने के लिए लेकर गई थी। चोम बोलती है एक्चुअली वो मैंने आयरन करते हुए जला दिया है, बट don't worry मैं नया खरीद कर ला दूंगी, पर अभी मेरे पास पैसे नहीं है, जैसे ही आएंगे ला कर दे दूंगी। टैडी चोम की हरकतों पर हंसने लग जाता है और बोलता है अब रहने दो, मुझे नहीं चाहिए। चोम बोलती है ऐसे कैसे, मैंने गलत किया है, मैं तो नई शर्ट ला कर दूंगी। टैडी बोलता है क्यों फालतू में परेशान हो रही हो, कोई बात नहीं। चोम बोलती है पर मुझे गिल्टी फील हो रहा है। टैडी बोलता है तो तुम मुझे ट्रीट में लंच करवा देना, मैं तुम्हें पिक करने आ जाऊंगा। चोम तो खुश होने लगती है, ड्रीम बॉय के साथ खाना खाने को मिलेगा। टैडी चोम को पिक करने आया था। सभी लड़कियां टैडी को ही देख रही थी। चोम सोचती है ये बंदा तो और भी हॉट लग रहा है। ये दोनों लंच करने आते हैं। टैडी बोलता है तुमने तो बहुत कुछ ऑर्डर किया है। चोम बताती है ये सब हम घर भी ले जा सकते हैं। टैडी बोलता है तुम्हारा प्रोजेक्ट फाइनल में अप्रूव हो गया है। चोम चिल्लाने लग जाती है, क्या बात है। डैडी बोलते हैं मैंने प्रोफेसर से बात की है, प्रोजेक्ट के लिए इक्विपमेंट्स, रूम कितना कुछ चाहिए होगा, उसके लिए चालीस हजार का बजट हो जाएगा। चोम तो और भी खुश हो जाती है और टैडी को खाना खिलाती है जो बहुत ही ज्यादा स्पाइसी था। टैडी बोलता है तुम मुझे टीज कर रही हो। चोम बोलती है नहीं तो। टैडी भी उसे वही खिला देता है, कैसा लग रहा है। अपने क्रश को दिखाने के लिए बोल देती है ठीक है, पर अंदर से तो आग लग जाती है। टैडी बोलता है ये तुमने ही शुरू किया था। तभी शॉप ओनर दनई वहाँ आता है। वो टैडी को पहले से ही जानते थे क्योंकि वो अक्सर वहाँ आया करता था। मिस्टर दनई बोलते हैं ये प्रीटी गर्ल तुम्हारी गर्लफ्रेंड है क्या? चोम बोलती है नहीं मैं इसकी जूनियर हूँ, गर्लफ्रेंड बनना चाहती हूँ, पर बाद में बोलती है नहीं बस जूनियर ही हूँ। दनई बोलता है एक साल पहले जो टेडी बियर छोटा था उसका क्या करना है? टैडी अपसेट हो जाता है, उसको फेंक देना। चोम बोलती है ये क्यूट है ना, तुम्हें नहीं चाहिए तो मैं ले लेती हूँ। तभी एक लड़की आती है जिसे देख टैडी और भी अपसेट हो जाता है। टोंगटा बोलती है ये टेडी बियर तो उस दिन तुम मुझे देने वाले थे ना। टैडी बोलता है पर अब ये तुम्हारा नहीं है, चोम का है। और उसके सामने चोम के क्लोज आकर वहाँ से चला जाता है। चोम तो बहुत ज्यादा खुश थी टैडी से गिफ्ट जो मिला था। टैडी के घर आने पर पास्कल बोलता है पास्कल तुम किसी लड़की के साथ गए थे ना, देखो सभी पोस्ट कर रहे हैं, टैडी पास्कल को चीट कर रहा है, वैसे वो लड़की है कौन? टैडी बोलता है तुम्हें क्या उससे? पास्कल बोलता है मुझे लगा हम भाई जैसे हैं, सारी बातें शेयर करेंगे। और बताता है यहाँ टोंगटा आई थी और तुम्हारा वेट भी कर रही थी, एक्चुअली में वो टैडी की एक्स गर्लफ्रेंड थी। पास्कल बोलता है तुम उसे ही लाइक करते हो ना। पास्कल टेडी से पूछता है तुम टोंगटो को भुला नहीं पाए हो ना?
एक्चुअली में जब टैडी और तोंगतो रिलेशनशिप में थे तब तोंगतो के बर्थडे पर टैडी उसका वेट कर रहा था। इवन की मैसेज भी करता है, पर तोंगतो ना ही उसके मैसेज का रिप्लाई करती है और ना ही वहाँ आती है। टैडी बोलता उसे भुलाना तो मुश्किल है क्योंकि वो टैडी का फर्स्ट लव थी, पर मैं उससे दूर रहना चाहता हूँ ताकि मूव ऑन कर सकूं। चोम वही टैडी वाली शर्ट टेडी बियर को पहना देती है। इवन ऐसे बातें करती है जैसे वो टैडी हो। चलो आज हम एक ही बेड पर सोने वाले हैं, पर मुझसे दूर रहना, ऐसा वैसा कुछ मत करना। मॉर्निंग में पास्कल और टैडी ब्रेकफास्ट के लिए लड़ाई कर रहे थे, तभी बेचारी बनकर टोंगटो वहाँ आ जाती है। मैं भी ब्रेकफास्ट कर सकती हूँ क्या? पास्कल बोलता है क्यों नहीं। टैडी उसे इशारा करता है क्या बके जा रहे हो, चुड़ैल को कौन अपने घर बुलाता है। टोंगटो बोलती है वैसे ये लड़का कौन है, क्योंकि पास में जब मैं आती थी इवन तुम्हारी फैमिली में भी ये नहीं था। टैडी बोलता तुम्हें क्या? टोंग तो बोलती है तुम दोनों के बीच में कुछ नहीं है ना, तुम्हारा रिलेशनशिप रियल तो नहीं लग रहा है। टैडी बोलता नहीं, मैं और पास्कल तो सच में डेट कर रहे हैं, लेकिन इस चालाक तोंगतो को यकीन नहीं हो रहा था। टैडी पास्कल को किस करता है, इवन स्वीट एक्ट करने लगता है जैसे ये दोनों कपल हो। तोंगतो बोलती है जो करना है करो, पर मैं तुम पर गिव अप नहीं करने वाली, मुझे पता है तुम मुझे नहीं भुला सकते हो। तोंगतो की जाते ही पास्कल बोलता है ये सब क्या कर रहे थे, देखो मैं गे नहीं हूँ, मुझे गर्ल्स में इंटरेस्ट है। टैडी बोलता है मुझे पता है, पर क्या करता, वो तोंगतो तो गले ही पड़ गई थी। तंगथाई और टैंगमो टैडी और चोम की फोटो देख रहे थे। इवन किसी को नहीं पता था ये लड़की चोम है, पर ये दोनों तो पहचान लेती हैं। चोम के आने पर ये दोनों पूछती है कल क्लास के बाद तुम टैडी के साथ थी ना? चोम बोलती है बिल्कुल नहीं। तंगथाई फोटो दिखाती है, ये देखो ये हूबहू तुम्हारे जैसी लग रही है। चोम बोलती है देखो इसके पैर लंबे हैं जबकि मेरे पैर तो छोटे हैं, मैं ये कैसे हो सकती हूँ? पास्कल पिगलेट के पास जा रहा था, पर उससे पहले थानवा उसके पास पहुँच जाता है। बिजी था इसीलिए तुम्हारा ध्यान नहीं रख पा रहा हूँ। पिगलेट बोलती है अब मैं छोटी बच्ची नहीं हूँ। पास्कल बोलता है तुम्हें देखकर कौन कहेगा तुम बड़ी हो गई हो, चलो लंच पर चलते हैं। पास्कल भी पिगलेट के लिए लंच लाया था और उसे किसी और मैन के साथ देखकर अपसेट हो जाता है। टैडी और पास्कल के फैंस सोच रहे थे टैडी दूसरी लड़की के साथ फ्लर्ट कर रहा था, इसीलिए वो पास्कल से बात करने आता है और बोलते हैं टैडी तुम्हें चीट नहीं करेगा, अपसेट ना हो। तभी टैडी आता है और पास्कल का उतरा हुआ मुंह देखकर पूछता है क्या हुआ। पास्कल बताता उसका तो ऑलरेडी बॉयफ्रेंड है। टैडी बोलता है गलत देख लिया होगा तुमने। इन दोनों को क्लोज देखकर फैंस सोचते हैं टैडी पास्कल को कभी नहीं छोड़ेगा। एक लड़की बोलती है टैडी पर जो भी डोरे डालेगा उसे सबक तो सिखाना होगा। चोम और उसके फ्रेंड्स जा रहे थे, तभी वो देखती है फैंस फोटो लगाकर चोम को वार्निंग दे रहे हैं हमारे टैडी से दूर रहना। ये देखकर पिगलेट तंगथाई से पूछती है ये सब क्या है, क्योंकि वो भी फैन क्लब में थी। तंगथाई बोलती है ये मैंने नहीं किया, पर इस फोटो में जो लड़की है उसका जीना हराम होने वाला है। इवन चोम से भी पूछती है तुम्हें क्या लगता है। चोम बोलती है हाँ पर ये ज्यादा नहीं हो रहा है। तंगथाई बोलती है तुम पहले तो ऐसी नहीं थी। चोम बोलती है मैं तो जस्ट सिंपैथी दिखा रही हूँ, और बात को टालने के लिए वो प्रोजेक्ट एक्सेप्ट होने वाली बात बता देती है। चोम बोलती है मुझे लगता है आज पार्टी करनी चाहिए, आज की ट्रीट मेरी तरफ से। पार्टी में चोम और टैंगमो पागलों की तरह नाच रहे थे। इवन की ड्रिंक भी कर रखी थी। पिगलेट को ड्रिंक पसंद नहीं थी, इसलिए ये इन तीनों की पागलों जैसी हरकतें देख रही थी। यहाँ पास्कल पिगलेट को देख लेता है। टैडी बोलता अगर उसका बॉयफ्रेंड होता तो वो उसके साथ आती ना, ना कि अपनी फ्रेंड्स के साथ। पास्कल बोलता है पर मैंने तो देखा था ना। टैडी बोलता है आज पता चला तुम सिंगल क्यों हो। टैडी पिगलेट को बोलता है क्या तुम टेबल शेयर कर सकती हो। पिगलेट बोलती है क्यों नहीं। टैडी को देखकर चोम thank you बोलती है। टैडी पूछते है thank you क्यों बोल रही हो। चोम बोलती है प्रोजेक्ट के लिए पैसे देने के लिए, मजा आ रहा है ना। टैडी बोलता है तो वो प्रोजेक्ट के पैसे यहाँ उड़ाए जा रहे हैं क्या। पिगलेट, तंगथाई और तेंगमो ये तीनों सोचते हैं ये लड़की आज पक्का मरवाएगी। टैडी चोम को अपने साथ ले जाता है, मुझे बात करनी है। बेचारा पास्कल सबको समझा रहा था टैडी चोम के साथ हार्श नहीं होगा। चोम फिर से वही रोमांटिक सपना देख रही थी जिसमें टैडी चोम को नाइट स्पेंड करने को बोल रहा था, पर वो इस बार सच में टैडी को देखती है, वो भी एक बेड पर। चोम बोलती है मेरे कपड़े किसने बदले, तुमने मेरे साथ कुछ किया तो नहीं है ना। टैडी बोलता है हाँ मैं बता सकता हूँ मैंने तुम्हारे साथ क्या किया है। चोम एम्बेरस हो जाती है और भागने वाली थी। टैडी उसे पकड़ लेता है, बताओ प्रोजेक्ट वाले पैसे पब में क्यों वेस्ट कर दिए। चोम वहाँ से ना भाग पाए, इसलिए टैडी उसके और क्लोज आ जाता है। टैडी से बचने के लिए चोम भी उसे किस कर कर भाग जाती है। टैडी किस के बारे में सोचकर ब्लश करने लग जाता है। चोम भी खुश हो रही थी, क्रश को किस जो किया था। तंगथाई और तैंगमो अजीब बन के आई थी ताकि टैडी उसे ना पहचाने। चोम बोलती है ये प्रॉब्लम मैंने क्रिएट की है तो सॉल्व भी मैं ही करूंगी। इवन उसने थनवा का कैमरा तोड़ा था और उसके लिए जो प्रोजेक्ट के पैसे यूज किए थे वो भी बता देती है। तंगथाई बोलती है वो सब तो ठीक है, पर ये बताओ कल रात टैडी तुम्हें कहाँ लेकर गया था। और दूसरी दोस्त बोलती है क्या तुम दोनों के बीच कुछ हुआ था। चोम बोलती है नहीं कुछ भी नहीं हुआ था, टैडी ने मुझे मेरे घर छोड़ दिया था। वैसे तुम दोनों नॉर्मल हो जाओ, ऐसे देखकर कोई डर जाएगा। एनुअल फंक्शन में प्ले होने वाला था जिसकी स्क्रिप्ट राइटर तोंगता है। वो चोम को फीमेल लीड का रोल देती है। चोम बोलती है मैं इतनी सुंदर नहीं हूँ, किसी और को ये रोल दे दो, पर वो नहीं मानती। बाहर टेडी और पास्कल थे। तोंगता बोलती है मुझे कहा होता मैं मिलने आ जाती, तुम्हें आने की क्या जरूरत थी। तभी टेडी चोम को देखता है और बोलता है मुझे तुमसे बात करनी है। चोम बात करने से मना कर देती है तो वो उसे उठा के ले जाता है। पिगलेट भी इनके पीछे जाने वाली थी पर उसे पास्कल लेके चला जाता है। तंगथाई और तैंगमो सोचती है पहले किसकी हेल्प करे। तोंगता बोलती है टेडी सिर्फ मेरा है।
तंगथाई बोलती है नहीं वो पास्कल का है, ज्यादा ख्याली पुलाव मत पकाओ। दूसरी दोस्त बोलती है और हमें चुप रहने को मत बोलो। टैडी चोम को बोलता है सोचना भी मत, इस बार किस कर कर भाग जाओगी। चोम बोलती है तुम्हें कौन किस करना चाहता है। टैडी पूछता है तो उस दिन किस क्यों की थी, और पूछता है तुमने प्रोजेक्ट वाले पैसों का क्या किया है, मुझे सच सच बता दो। चोम उसे सब बता देती है और बोलती है नेक्स्ट मंथ मेरी मोम मुझे पैसे देगी तब मैं तुम्हें दे दूंगी। टैडी चोम को दो चॉइस देता है, प्रोजेक्ट वाले पैसे वापस करने होंगे पर वो अपने पेरेंट्स और फ्रेंड्स की हेल्प नहीं ले सकती है पैसे चुकाने के लिए, या फिर दूसरा ऑप्शन प्रोजेक्ट कंटिन्यू रखना होगा। चोम बोलती है ये दोनों ही मुश्किल है। डैडी उसे सोचने के लिए तीन दिन देता है और फिर उसे किस करता है। अब हमारा हिसाब बराबर हो गया, किसका। चोम सोचती है जान किस चाहिए था तो बता दिया करो। इधर पास्कल पिगलेट का हाथ छोड़ ही नहीं रहा था। पास्कल बोलता है मैं तुम्हें जाने दूंगा पर एक कंडीशन है, तुम्हें मेरे साथ डिनर पर चलना होगा। पिगलेट बोलती है ठीक है। पास्कल को देख टैडी पूछता है क्या हुआ, इतना ब्लश क्यों कर रहे हो। पास्कल बोलता है कुछ भी तो नहीं। टैडी बोलता है अच्छा तो चलो मुझे घर छोड़ दो। पास्कल बोलता है नहीं आज मेरी डेट है। टैडी चोम का वेट कर रहा था। चोम बोलती है अभी तीन दिन नहीं हुए। टैडी बोलता है लंच करने चलोगी? चोम बोलती हाँ क्यों नहीं, पर पैसे नहीं है मेरे पास, सो आज की ट्रीट तुम्हारी तरफ से। चोम खाने की जगह टैडी को ही घूरी जा रही थी। टैडी बोलते क्या मैं तुम्हें खाना खिलाऊं? चोम बोलती हाँ यही तो चाहिए, और होश में आने पर बोलती है नहीं। ये दोनों मस्ती कर रहे थे तभी टैडी को काम आ जाता है। चोम गार्डन में थी तभी उसे बॉल लग जाती है और फिर बेहोश होने की एक्टिंग करने लग जाती है। इवन बच्चों को बोलती है तुमने मेरे प्रीटी फेस पर बॉल मारी है, चलो मुझे पैसे दो। बच्चे बोलते हमारे पास पैसे नहीं है। चोम बोलती कल लेके आना वरना पुलिस में रिपोर्ट कर दूंगी। नेक्स्ट डे वो अपने फ्रेंड्स के साथ मिलके बच्चों को ड्राइंग सिखा रही थी। फ्रेंड्स बोलते टैडी ने हमारी हेल्प लेने से तुम्हें मना किया था। चोम बोलती क्यों, उस दिन तीनों पब में तुम तीनों भी तो थी, हेल्प तो करनी होगी। तानवा बोलता है पर मैं तो नहीं था ना। चोम उसे डरा देती है। तभी पास्कल और टैडी आते हैं, सभी फ्रेंड्स खिसक जाते हैं। टैडी बोलता है क्या कर रही हो? चोम बोलती है दिखाई नहीं दे रहा, ड्राइंग सिखा रही हूँ। उसे पता नहीं था पीछे टैडी है। वो शौक हो जाती है मुसीबत मेरा पीछा क्यों नहीं छोड़ती। टैडी उसे लेकर दूर जाता है, मुझे तुमसे बात करनी है। चोम बोलती है वो देखो यूएफओ। टैडी बोलता है इस बार मैं तुम्हारी बातों में नहीं फंसने वाला। लेकिन चोम फिर से टैडी को किस कर कर भाग जाती है। क्लास के बाद सभी फ्रेंड्स बातें कर रही थी पर तंगथाई और टैंगमो तो बहाना कर कर भाग जाती है। पिगलेट देखती है यहाँ टैडी है इसीलिए वो चली जाती है। चोम बोलती है मुझे भी लेती चलो। टैडी उसे रोकता है। चोम बोलती है मैंने कपड़े वॉशिंग मशीन में रखे थे इसलिए घर जाना होगा। टैडी उसे एम्प्लॉयमेंट कॉन्ट्रैक्ट देता है, तुम्हें मेरे घर का काम करना होगा जब तक चालीस हजार नहीं दे देती। चोम ये करने से साफ मना कर देती है। टैडी बोलता है तो चलो प्रोफेसर के पास। चोम बोलती है नहीं मैं साइन कर देती हूँ ना, इतना क्यों भाव खा रहे हो। बाहर पिगलेट थी। पास्कल उसे देखकर बोलता है तुम किससे भाग रही हो? पिगलेट बोलती है नहीं तो मैं अपनी दोस्तों का वेट कर रही हूँ जो ऑलरेडी गायब थी। पास्कल बोलते हैं क्या मैं तुम्हें लाइक कर सकता हूँ? पिगलेट बोलती है मुझे कुछ काम याद आ गया है और चली जाती है।
पास्कल बोलता है कितनी क्यूट है ये। थानवा बोलता है तुम पिगलेट को लाइक करते हो ना, एक बार सोच लेना। पास्कल बोलता है मैं श्योर हूँ। थानवा बोलता है फिर मुझसे कंपटीशन करने को तैयार हो जाओ, क्योंकि थानवा भी पिगलेट को लाइक करता था। पास्कल बोलता है मैं रेडी हूँ। टैडी अपने फ्रूट प्रोजेक्ट के लिए फ्रूट्स डिस्ट्रीब्यूट कर रहा था, तभी वो चोम को देखता है और एप्पल का कॉस्ट्यूम पहनने को बोलता है। पास्कल टेडी से पूछता है तुम चोम को लाइक करते हो ना? टैडी बोलता है नहीं तो। टैडी चोम के पीछे चल रहा था, इसलिए सभी उसे भी देखे जा रहे थे। चोम बोलती है क्या हुआ है तुम्हें, मेरे पीछे मत आओ, सभी देख रहे हैं। टैडी बोलता है मैं तो आऊंगा। वो उसे टच कर कर भगा रही थी। टैडी बोलता है इससे तो और भी ज्यादा अटेंशन मिलेगी, भूलना मत आज मेरे घर आ जाना। चोम हैप्पी हो जाती है, कितना हैंडसम लग रहा था। तभी तोंग तो आती है और चोम से पूछती है टैडी तुम्हारे पीछे क्यों आ रहा था, तुम उस पर चांस मारना बंद करो। चोम बोलती है मैंने उसे नहीं बुलाया था। तोंग तो बोलती है अच्छा तो तुम कहना चाहती हो वो तुम्हारे प्यार में पड़ गया है और उसे हर्ट करने वाली थी। तभी टेडी वहाँ आ जाता है। टेडी के वहाँ आने पर तोंग तो मासूम बन के बोलती है मैं तो मीटिंग के लिए बुलाने आई थी। इवन वो चोम की फ्रेंड पर भी अपना गुस्सा निकालती है उसके वर्क में कंप्लेन कर कर। तंगथाई और टैंगमो तो समझ गई थी ये तोंग तो किसी चुड़ैल से कम नहीं है। तभी टेडी और पास्कल आते हैं। ये दोनों सोचते हैं मुझसे मिलने आए हैं, पर टेडी बताता है मैं चोम को लेने आया हूँ और पास्कल बोलता है मैं पिगलेट को। पास्कल पिगलेट को बोलता है मैं तुम्हें लाइक करता हूँ, तुमने अभी तक इस सवाल का जवाब नहीं दिया है। पिगलेट बोलती है क्या तुमने मुझसे परमिशन लेकर मुझे पसंद किया था? पास्कल बोलता है ओ किसी को लाइक करने के लिए परमिशन चाहिए होती है, ये तो मुझे पता नहीं था, चलो अब बोल देता हूँ, क्या मैं तुम्हें लाइक कर सकता हूँ? पिगलेट कुछ नहीं बोलती और शर्माते हुए चली जाती है। टैडी चोम को बोलता है मेरे लिए डिनर बना देना। चोम पूछती है तुम्हारी हाउसमेट कहाँ है? एक्चुअली टैडी ने अपनी हाउसमेट को मना किया था कुक करने से। टैडी बोलता भूलो मत, तुम्हें मेरे ऑर्डर को फॉलो करना होगा, वैसे भी अब मेरे पास नई हाउसमेट है। टैडी चोम की कोई हेल्प नहीं करता, इवन किचन से भी नहीं जा रहा था। चोम ने जो सूप बनाया था टैडी को वो बहुत ही ज्यादा स्वीट लगता है। चोम बोलती है क्योंकि मैं भी स्वीट हूँ ना। टैडी बोलता है फिर तो मुझे टेस्ट करना ही होगा और किस करने वाला था। पर तभी तोंग तो वहाँ टपक पड़ती है और चोम को बोलती है कितनी बेशरम हो, यहाँ किस लेने आई हो क्या? टैडी बोलता है इससे तुम्हें क्या, यहाँ मत आया करो, कितनी बार बोला है। तोंग तो बोलती है मैं तो पहले भी आती थी। टैडी बोलता है तब हम रिलेशनशिप में थे, अब नहीं है। और उसे इग्नोर कर कर चोम को बोलता है चलो घर छोड़ देता हूँ तुम्हें। घर आने के बाद टैडी एक्टिंग करने लगता है मैंने पूरा दिन कुछ भी नहीं खाया। चोम उसे अपने घर लेके आती है। तभी उसके फ्रेंड्स घर आ जाते हैं, इसीलिए वो टैडी को रूम में छुपा देती है, यहीं रहना।
तंगथाई और टैंगमो चोम के रूम में शावर लेने के लिए जा रहे थे। चोम उन्हें रोकती है, मेरा रूम बहुत गंदा है। पिगलेट बोलती है, पर आज ही तो तुमने क्लीनिंग की थी ना। तंगथाई को लड़कों वाले शूज दिख जाते हैं, ये किसके हैं, तुम्हारे रूम में कौन है? डैडी रूम में एक नोट देखता है जिसमें फर्स्ट किस के बारे में लिखा था। यहाँ चोम सब पर चिल्ला रही होती है, बोला ना कोई नहीं है। और सबके सोने के बाद टैडी को घर से निकाल देती है। अगले दिन चोम कुकिंग कर रही थी। टैडी बोलता मुझे जल्दी चाहिए। चोम बोलती है फिर हेल्प करो। टैडी चोम को हक करके हेल्प करने लग जाता है। चोम बोलती है तुम मुझे हक करना चाहते थे ना। टैडी बोलता नहीं तो। चोम उसे बुरा भला बोलने लगती है और टैडी उसे किस कर देता है। स्कूल में पास्कल टैडी को बोलता है प्रॉब्लम हो गई है। तोंग तो चोम को बोलती है अब एक्स्ट्रा केयरफुल रहना। चोम बोलती है क्या बोल रही हो? एक्चुअली में टोंगतो ने चोम और टैडी का फोटो ऑनलाइन पोस्ट कर दिया था कि टैडी और पास्कल के रिलेशनशिप के बीच में आ रही है। चोम को स्टूडेंट्स बुली कर रहे थे। टैडी आके उसे बचा लेता है। इवन प्रेस कॉन्फ्रेंस में अनाउंसमेंट भी करता है वो पास्कल के साथ ही है। सभी उसे पास्कल को किस करने को बोल देते हैं। बेचारा टैडी को उसे किस करनी पड़ती है। चोम और उसका क्लासमेट नन ड्रामा सीरियल कर रहे थे। तोंग तो बोलती है इसे किस करो। नम बोलता है इसकी क्या जरूरत है। तोंग तो बोलती है ड्रामा की डायरेक्टर मैं हूँ तो मुझे मत सिखाओ। नन चोम से माफी मांगता है, मुझे किस करनी होगी। तभी टैडी आके बोलता है लास्ट ईयर तुमने भी तो प्ले किया था, उसमें तो कोई किस नहीं था। तोंग तो बोलती है अभी तक तुम्हें याद है। टैडी बोलता है वो प्ले याद है, तुम नहीं। चोम पार्ट टाइम जॉब कर रही थी, तभी उसकी फ्रेंड आती है। चोम तो अपनी फ्रेंड के बॉयफ्रेंड पे पूरी तरीके से फ्लैट हो जाती है और ये टैडी भी देख रहा था, इवन उस पर गुस्सा भी करता है। चोम बोलती है क्या तुम जेलस हो? टैडी बोलता है नहीं तो। फ्रेंड्स चोम की हेल्प करते हैं ताकि चोम जल्दी से टैडी के पैसे लौटा सके। चोम टैडी को पैसे देती है, बाकी के पैसे मैं वीकेंड के बाद दूंगी। वीकेंड में मैं और मेरे फ्रेंड्स पार्ट टाइम जॉब करेंगे। टैडी बोलता है मैं बहुत सैड हूँ क्योंकि अब मुझे तुम्हारे हाथ का खाना खाने को नहीं मिलेगा। चोम बोलती है ये सब तो कपल्स करते हैं ना। टैडी बोलता है अच्छा तो हमें भी कपल्स बन जाना चाहिए। वो चोम से डेट के लिए पूछने वाला था पर चोम ही पहले पूछ लेती है। टैडी हंसने लगता है ये सब तो लड़कों को पूछना चाहिए ना। चोम बोलती है पर तुम तो बड़े स्लो हो। टैडी बोलता है अब हम ऑफिशियली डेट कर रहे हैं ना। चोम तो हैप्पी हो जाती है, अब तो मेरा भी बॉयफ्रेंड है। और अपने टेडी बियर को बोलती है मेरा बॉयफ्रेंड हॉट और हैंडसम है, इसीलिए मुझे भी फेस ट्रीटमेंट कराना होगा ताकि मैं भी प्रिटी लगूं। चोम बहुत ज्यादा एक्साइटेड थी क्योंकि वो अपने ड्रीम बॉय को डेट कर रही थी। नेक्स्ट डे ये दोनों डेट पर जाते हैं और मस्ती भी कर रहे थे। चोम डैडी के लिप्स पर आइसक्रीम लगा देती है और फिर क्लीन भी करने वाली थी, पर तभी तोंग तो आके टैडी के लिप्स को क्लीन कर देती है और चोम को बोलती है टैडी के लिप्स को कोई टच करे ये मुझे बिल्कुल पसंद नहीं। डैडी बोलता है हम डेट कर रहे हैं, डिस्टर्ब मत करो।
थोंग तो बोलती है अच्छा, और चोम को बोलती है अगर तुम्हें टैडी के बारे में कुछ भी जानना हो तो मुझसे पूछ लेना। और टैडी से बोलती है तुम्हें इस टाइप की लड़की कैसे पसंद आ गई। टैडी तोंगतो को इग्नोर कर कर चोम को वहाँ से ले जाता है। पिगलेट लाइब्रेरी से जा रही थी, उसे लेने के लिए पास्कल और थानवा दोनों ही आते हैं। ये दोनों लड़ाई करने लगते हैं। पिगलेट मेरे साथ आएगी, पास्कल बोलता है नहीं मेरे साथ। पिगलेट पास्कल को जाने को बोलती है मुझे थानवा से कुछ काम है। थानवा बोलता है मुझे पास्कल के लिए बुरा लग रहा है। एक्चुअली में थानवा पिगलेट को अपनी फ्रेंड ही मानता है, पर देखना चाहता था कि पास्कल पिगलेट के लिए कितना सीरियस है। टैडी चोम से माफी मांगता है क्योंकि तोंगता ने बीच में आकर सब बिगाड़ जो दिया था। ये परफेक्ट डेट नहीं थी ना। चोम बोलती है नहीं ये बेस्ट डेट थी, मुझे मजा आया। टैडी चोम को किस करता है, कुछ तो रोमांटिक होना चाहिए ना। टैडी घर आता है, उसके घर तोंगता पहले से थी जो पूरी तरीके से टल्ली थी। टैडी बोलता है तुम यहाँ क्या कर रही हो? तोंगता बोलती है मुझे मेरी मॉम ने घर से निकाल दिया है, तुम्हारे अलावा मेरे पास और कोई नहीं है, प्लीज मुझे छोड़कर मत जाओ। और वो टैडी को अपने बातों के जाल में फंसाकर किस भी कर देती है। पास्कल अपसेट था। पिगलेट आके बोलती है क्या हुआ, इतना भी क्या अपसेट होना। पास्कल बोलता है तुम मेरे कॉल और मैसेज को इग्नोर करती हो, मुझे उस दिन भी जाने को बोल दिया था। पास्कल तो रोने ही वाला था। पिगलेट बोलती है प्लीज मुझे माफ कर दो, पर पास्कल तो पिगलेट को किस करता है। एक्चुअली मैं अपसेट होने की तो वो एक्टिंग कर रहा था। पिगलेट उसे मारने जाती है, तुम तो बहुत चालाक हो, पर वो पिगलेट को पकड़ लेता है। पिगलेट बोलती है छोड़ो मुझे। पास्कल बोलता है नहीं। पिगलेट और पास्कल का फोटोशूट चल रहा था। चोम बीच में आ जाती है और टैडी के साथ फोटोज क्लिक करने लगती है। जैसे ही वो बाहर आती है तोंगता उसे बोलती है तुम्हें क्या लगता है टैडी तुम्हारे साथ रिलेशनशिप में सीरियस है? तोंगता वो किस वाला वीडियो चोम को दिखा देती है। टैडी कल पूरी रात मेरे साथ था। चोम का दिल तो टूट जाता है और वो टैडी के साथ बिताई हुए हैप्पी मेमोरीज को याद करती है और पिगलेट को जाकर हक करके रोने लग जाती है। नेक्स्ट डे सभी फ्रेंड्स चोम का मूड बेटर करने का ट्राई कर रहे थे। चोम बोलती है नहीं मैं ठीक हूँ, एक लड़के के लिए अपसेट क्यों होंगी, वो हैंडसम है, हॉट है, फेमस है, उस जैसा लड़का मुझ जैसी लड़की के साथ कभी सच्चा प्यार नहीं करेगा। टैडी ये सुन रहा था, उसे देखकर चोम चालू हो जाती है। टैडी बोलता है क्या हुआ मुझे बताओ ना। चोम बोलती है सच में नहीं पता तुम्हें उस वीडियो के बारे में? टैडी को उस वीडियो के बारे में कुछ नहीं पता था। पूछता है कौन सा वीडियो, किसके बारे में बात कर रही हो? चोम बोलती है तुम तो अच्छी एक्टिंग कर लेते हो, जैसे मुझसे प्यार करने का नाटक किया था। टैडी कुछ भी समझ नहीं पाता। टैडी तोंगता को बोलता है तुमने चोम को कौन सा वीडियो दिखा दिया है? तोंगता बोलती है मुझे नहीं पता किस वीडियो के बारे में तुम बात कर रहे हो। टैडी बोलता है ज्यादा बनो मत, दिखाओ मुझे भी वो वीडियो।
तोंगता बोलती है तुम्हारी गर्ल को तो तुम पर ट्रस्ट ही नहीं है, तो मैं क्या करूं? टैडी फिर से चोम को समझाता है, तोंगता का वो प्लान था, मैंने कुछ नहीं किया, प्लीज मुझ पर ट्रस्ट करो। चोम बोलती है एक बार कर लिया, अब दोबारा नहीं करूंगी, तुमने एक बार भी उस तोंगता को रिजेक्ट नहीं किया ना, और ये बोलकर चली जाती है। एक दोस्त चोम से पूछती है क्या तुम्हारी टैडी के साथ लड़ाई हुई है? चोम बोलती है हाँ। फ्रेंड उसे समझाती है हो सकता है ये सब तोंगता का किया धरा हो, इसलिए ज्यादा मत सोचो। टैडी अगर तुम्हें लाइक नहीं करता तो इतनी सारी लड़कियों में से तुम्हें ही चूज क्यों करता, तुम तो इतनी प्रिटी भी नहीं हो। चोम बोलती है ये क्या बोल रही हो? फ्रेंड बोलती है नहीं तुम प्रिटी हो थोड़ी थोड़ी। पास्कल भी टैडी को इस बारे में पूछता है, इवन एक आइडिया भी देता है। चोम जिन बच्चों को ड्राइंग सिखाती थी, पास्कल उन सभी को बुलाता है। ये सभी डांस कर रहे थे। तंगथाई और टैंगमो ने पिगलेट का मेकअप किया था। पास्कल पिगलेट पर हंसने लगता है, ये क्या कर लिया है? पिगलेट बोलती है मैं अच्छी नहीं लग रही क्या? पास्कल बोलता है तुम मुझे बिना मेकअप के ज्यादा अच्छी लगती हो। थानवा और नन चोम को टैडी के पास लेके आते हैं। टैडी और सभी क्यूट डांस करते हैं। चोम टैडी को माफ कर देती है और हग कर लेती है। ये सब तोंगता भी देख रही थी। पास्कल पिगलेट को बोलता है अब तुम मेरी गर्लफ्रेंड कब बनने वाली हो? पिगलेट बोलती है मुझे लगा हम तो ऑलरेडी डेट कर रहे हैं। पास्कल बोलता है फिर तो मुझे किस भी मिलनी चाहिए ना। चोम और नन वो ड्रामा प्ले करते हैं। टैडी भी देखने आता है और वो फूलों का गुलदस्ता भी लाया था। चोम तो बहुत ज्यादा खुश हो जाती है। ये दोनों बाहर आते हैं। टैडी बोलता है जब से तुम मेरी लाइफ में आई हो मुझे प्यार का मतलब पता चल गया है, तुम बहुत ही ज्यादा अनोखी हो, मैं पूरी लाइफ तुम्हारे साथ बिताना चाहता हूँ। ये सुनकर चोम तो ब्लश करने लग जाती है। यहीं पर इस ब्यूटीफुल से ड्रामे का डी एंड हो जाता है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो प्लीज वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए सारांगे, बाय बाय।